तो चलिए यहाँ पर बात करेंगे ACC MAM'S ODI जो खेला जाएगा कुवैत वर्सेस यूएई के बीच यहाँ पर मुकाबला खेला जाएगा। कल मैंने इस सीरीज का मुकाबला कवर किया, अच्छा खासा गया, मिनी जीएल विन हुआ था। तो खैर आशा करते हैं कि आज जीएल विन हो, इसी उम्मीद के साथ मैं इस मैच को मैं कवर करने के लिए आया हूँ। तो दोस्तों कुवैत वर्सेस यूएई का अगर यदि मुकाबला आप खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी है और बहुत सारे हमारे भाई कर भी रहे हैं। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं तो उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो को डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर कमेंट पे पिन किया गया होगा, उनकी सहायता जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। यहाँ पर बिल्कुल फ्री team प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों देखा जाए तो ये team जो है खासकर कुवैत तो काफ़ी कम यहाँ पर ये ओडीआई मुकाबला खेलते हैं, लेकिन इन्होंने 2023 में यहाँ पर हांगकांग के खिलाफ यहाँ पर खेला था, तो क्या रहा था रिकॉर्ड देखते हैं। पहले गेंदबाजी कुवैत ने किया, मोहम्मद साफिक ने दो विकेटें ले गए। इनके अलावा यासिम पटेल क्वालिटी स्पिन गेंदबाजी है, दो विकेटें। सिराज खान ने भी यहाँ पर चार विकेटें ले, गजब का ये ऑलराउंडर है। बात की जाए बल्लेबाजी के, यहाँ पर बीट भैसवर जो इनके विकेट कीपर अच्छा है, ये भी बढ़िया विकेट कीपिंग करते हैं और इनका रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है। सिराज खान इक्कीस का योगदान दिया। बहिर ताहिर काफ़ी आक्रामक बल्लेबाज है, थोड़ा सा इस पर फोकस करना है, ये अच्छा इनिंग खेलते हैं। इनके अलावा एस मोनीब ज़्यादातर ये गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं, लेकिन जैसे है ना अपना शार्दुल ठाकुर गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी ताबड़तोड़ कर लेते हैं, तो उसी प्रकार से ये सैयद मुनीब है, बल्लेबाजी भी इनको आता है। तो दोस्तों यही बात की जाए कुवैत ने मलेशिया के खिलाफ जब खेला था तो यहाँ पर इन्होंने विन किया था। अब मलेशिया को किसने कितने विकेटें लिया, अब यहाँ पर देखो मोहम्मद असलम तीन विकेटें, तो यासिन पटेल दो विकेटें, इजाज अहमद और मोहम्मद शफीक ने भी दो दो विकेटें लगे। सैयद मुनीब एक मेडन के साथ एक विकेट लगे। बल्लेबाजी की बात रहे तो मोहम्मद अमीन और भास्वर ने यहाँ पर तीस सैंतीस का योगदान देकर छोटा लक्ष्य को आसानी से विन कर गया। तो दोस्तों यही बात की जाए यूएई team की, तो यहाँ पर देख सकते हो जिम्बाब्वे इलेवन को यहाँ पर हरा के आ रहा लास्ट देखा जाए तो, तो गेंदबाजी किस प्रकार से तीन विकेट यहाँ पर क्यूदिर अहमद, जहूर खान एक विकेट, इमरान हैदर यहाँ पर दो विकेट ले गए। ज़्यादा कुछ खास गेंदबाजी रही नहीं, लेकिन बल्लेबाजी यहाँ पर अशफाक अहमद ने एक सौ इकतीस, इनके अलावे यहाँ पर देखा है शब्बीर ने यहाँ पर चालीस का योगदान दिया। तो दोस्तों वहाँ पर जिम्बाब्वे इलेवन था, इस वजह से थोड़ा सा स्कोर कार्ड ज़्यादा मायने नहीं था, लेकिन यहाँ पर आप समझ सकते हो अशफाक अहमद यहाँ पर पचपन, इनके बड़े बड़े बल्लेबाज की वापसी भी हुई है तो वो भी यहाँ पर खेलते हुए नजर आएंगे। मोहम्मद उस्मान चालीस और मोहम्मद बूटा ने यहाँ पर पैंतालीस का योगदान दिया और रिटायर आउट हो गए थे।
बात की जाए गेंदबाजी, गेंदबाजी में चौके मोहम्मद नाविद जिन्होंने चार विकेटें लगे, तो भैया जहूर खान ने भी यहाँ पर गजब की गेंदबाजी का प्रदर्शन किया, दो विकेटें के साथ इन्होंने भी चार विकेटें ले गए। आमिर हयात भी यहाँ पर दो विकेटें ले गए। तो दोस्तों हमें लगता है ज़्यादा कुछ देखना नहीं चाहिए, सीधे कॉम्बिनेशन पे बात करना चाहिए। लेकिन अभी तक अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए कुवैत का जो सेफ सटीक प्लेयर के नाम में आता है वाई पटेल, एस मुनीब, इनके अलावा देखा मोहम्मद असलम का भी नाम आता है, सिराज खान का भी नाम आता है, बी ताहिर का नाम आता है, इनके अलावा एम भास्वर का नाम आता है। तो भैया यहाँ पर स्ट्रॉन्ग कौन सी team है, तो यूएई की team स्ट्रॉन्ग है। तो आपने इतने सारे प्लेयर पिक किया, इतने सारे प्लेयर पिक करेंगे नहीं। अब देखो पहले बल्लेबाजी करेगा तो यहाँ से गेंदबाज के ऊपर मैं रिस्क ले सकता हूँ, एक दो गेंदबाज के ऊपर। पहले गेंदबाजी करेगा तो ये बल्लेबाज को हुड आउट कर सकता हूँ, लेकिन अभी के लिए मैंने सेफ सटीक बताया है। यही बात की जाए, देखा जाए यूएई की तरफ से भी अरविंद का नाम आएगा, वान महमूद का नाम आएगा। इनके अलावे देखा जाए आर साजाद, ए टंडल, आसिफ खान, ये बल्लेबाजी पर निर्भर करेगा। इनके अलावा रोहन मुस्तफ़ा खेलते हैं तो ये इंपॉर्टेंट है, ये खान यहाँ से इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा जुनैद सिद्दीकी हो गए, जहूर खान हो गए, तब उनके तरफ से बल्लेबाज को यहाँ पर ड्रॉप करूँगा, बी ताहिर को फिलहाल ड्रॉप करके यहाँ पर ए लकड़ा खेलेंगे तो ये लकड़ा को यहाँ पर ये भी बुरा ऑप्शन नहीं है। इनके अलावा यहाँ से देखा जाए तो इनको भी मैं अभी ड्रॉप करके यहाँ से इनका जहूर खान को पिक करूँगा। के मियप्पन को यहाँ पर पिक करना चाहिए, ऐसा लगता है वाई पटेल की जगह के मियप्पन आना चाहिए यहाँ पर। तो आठ प्लेयर मैंने पिक किया, लेकिन हाँ इसमें से एक दो प्लेयर नहीं भी खेलने वाले, इतने सारे गेंदबाज नहीं खेलेंगे मेरे भाई। तो यहाँ से जो नहीं खेलेगा उनके जगह यहाँ पर एक बल्लेबाज ले लेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए आप ये team सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ लक्ष्मी माँ विषहरी माँ और भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर आए, सारे लोगों पर सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, इसी उम्मीद के साथ मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।